किसान भाइयों नमस्कार, आप सभी का स्वागत है हमारे चैनल में। आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे नमक के बारे में। जैसा कि दोस्तों आपने हमारे शुरू में वीडियो के थंबनेल में देखा होगा, हम जिस नमक के बारे में बात करने जा रहे हैं वह मोटा नमक है। यह पशुओं की बाटे में या चारे में यूज होने वाला वो नमक है, जिनका उपयोग अगर आप खेती के यूज में करते हैं तो उसके क्या फ़ायदे देखने को मिलेंगे, क्या नुकसान देखने को मिलेंगे, उसके अंदर के कौन कौन से पोषक तत्व पाए जाते हैं, उसका डोज कितना रखना चाहिए, उसकी मार्केट में कीमत क्या है, यानी कि हम मोटे नमक या बड़े नमक की संपूर्ण जानकारी के साथ बात करेंगे। इसके भी किसान भाई लोग को बहुत कमेंट मिलते हैं कि हमें बड़े नमक का यूज किस प्रकार से करना चाहिए, ये हमको फ़ायदा देगा या नुकसान देखने को मिलेंगे। ऐसे बहुत कमेंट यूट्यूब पे देखने को मिलते हैं, उन्हीं को लेकर आज मैं आपके लिए वीडियो लेकर आया हूँ। तो आप हमारा वीडियो शुरू से लेकर अंत तक जरूर देखें। वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक और अधिक से अधिक किसान साथियों के साथ शेयर भी जरूर करें। अगर आप हमारे व्हाट्सएप ग्रुप में जुड़ना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन में दी हुई लिंक पर क्लिक करके जुड़ सकते हैं। जैसा कि दोस्तों अगर हम बात करें तो जो आप नमक देख पा रहे हो, ये मोटा नमक या बड़ा नमक है जो कि पशुओं के लिए यूज किया जाता है। लेकिन कुछ किसान भाई लोग इसका यूज खेती के ऊपर भी कर रहे हैं और उनको फ़ायदा भी देखने को मिल रहा है। दोस्तों मोटे नमक के अंतर्गत जो मोटा नमक होता है उसके अंतर्गत सोडियम क्लोराइड होता है, यानी N A C L two जैसा सोडियम क्लोराइड इसके साथ में पाया जाता है। अगर आप सोडियम क्लोराइड का प्रयोग अगर आप खेत में प्रयोग करते हैं तो वह नमी के कंट्रोल में आते ही वह सोडियम अलग हो जाता है और क्लोराइड अलग हो जाता है। दोस्तों यह नमी के साथ बहुत ही जल्दी क्रिया कर लेता है। अगर आप अपने खेत में सोडियम सिंगल सोडियम डालते हो तो भी वह क्रिया कर लेता है। अगर आप सिंगल क्लोराइड डालते हो तो भी वह आपके खेत में नमी के संपर्क में आते ही क्रिया कर लेता है। दोस्तों अब हम बात कर लेते हैं सोडियम क्लोराइड के अंतर्गत कौन-कौन से पोषक तत्व पाए जाते हैं। तो बड़े नमक के अंदर calcium, potassium, boron, bromide, borate, fluoride और सिलिकेट जैसे पोषक तत्व पाए जाते हैं। इसके अलावा चार से पांच प्रकार के ऐसे बेस्ट पोषक तत्व पाए जाते हैं जो कि आपकी फसल की पैदावार बढ़ाने के लिए बहुत ही अच्छा काम करते हैं। दोस्तों अब हम बात कर लेते हैं बड़े नमक के फायदे और नुकसान के बारे में। अगर ये फ़ायदा करता है तो ये नुकसान भी ज़रूर करता होगा। तो अगर सबसे पहले फ़ायदे की बात करें तो बड़े नमक के प्रयोग से फल व फूल की साइज को बढ़ाता है और दूसरा काम करता है बड़ा नमक कंद के वजन और फल के वजन को बढ़ाने में मजबूती प्रदान करता है। तीसरा, बड़ा नमक चमक व पैदावार बढ़ाने में मदद करता है। अगर आप किसी भी फसल पर इसका प्रयोग करते हैं तो वह फसल के कंद को या फल को चमकदार व अधिक से अधिक फल लाने में मदद करता है। साथ ही बड़ा नमक एक फफूंदीनाशक का काम भी करता है और एक खरपतवार नाशक का काम भी करता है और एक कीटनाशक का काम भी करता है। आप एक एक बाल्टी में पानी के साथ नमक ले लीजिए और नम, नमक के घोल के अंतर्गत आप दीमक या सफ़ेद गंडाल को डाल दीजिए। अगर ये डाल देते हो तो वो भी जल्दी से जल्दी मर जाती है। दोस्तों ये तो हो गई इसके फ़ायदे। फ़ायदे के साथ साथ इसके कुछ नुकसान भी देखने को मिल रहे हैं। अगर नुकसान की बात करें तो अगर आप थोड़ी सी मात्रा भी ज़्यादा अगर आपके खेत में प्रयोग कर देते हैं, यानी कि इसकी मात्रा का डोज आपको 10 से 15 किलो बताए हैं और आप एक एकड़ में 25 किलो प्रयोग कर रहे हैं, तो वह वह जो मात्रा ज़्यादा डाली है उसकी वजह से आपकी फसल की पैदावार 15 से 20 परसेंट कम हो जाएगी। तो यह घाटा भी आपको देखने को मिल सकता है। और जैसे कि मैंने दूसरा नुकसान होता है, जैसे कि मैंने बताया कि यह दीमक और सफ़ेद गिन्नाल को भी मार देता है। अगर आप इसका प्रयोग करते हैं तो आपकी फसल में मित्र कीट या सूक्ष्म कीट, जो कि आपके मिट्टी में जो आवश्यक मित्र कीट होते हैं, जो कि पौधे को सुरक्षा प्रदान करते हैं, उन्हीं कीटों को भी ये मार देता है। तो यह फायदे करने के साथ साथ नुकसान भी बहुत ज़्यादा करता है। तीसरे नंबर पर आता है नुकसान, यह ज़मीन को भी बंजर बना देता है। अगर ज़्यादा प्रयोग अगर आप करते हैं तो ये ज़मीन को बंजर बनाने में भी मदद करता है। अब हम बात करें इसके सही डोज की, तो अगर अगर इसका प्रयोग आप नहीं करें तो ही फ़ायदा अच्छा देखने को मिलेगा। फ़ायदे के साथ साथ इसका नुकसान ज़्यादा देखने को मिल रहा है। तो आप कभी भी अपनी फसलों में नमक का प्रयोग ना करें, इसको फ़ायदे के बजाय नुकसान ही ज़्यादा देखने को मिल रहा है। अगर कुछ किसान भाई लोग इसका प्रयोग कर रहे हैं तो इसकी मात्रा 15 से 16 किलो प्रति एकड़ रखना चाहिए और मार्केट में इसकी कीमत आठ से दस रुपये प्रति किलो के हिसाब से आपको इसकी रेट मिल जाती है। तो आपको संपूर्ण जानकारी बड़े नमक की मिली होगी। तो दोस्तों अगर प्रयोग करते हैं तो आपकी इच्छा और नहीं करते हैं तो भी आपकी इच्छा, मेरे अनुमान से तो इसका प्रयोग आप कदापि ना करें। दोस्तों धन्यवाद। जय जवान जय किसान।